जय माता की सभी को। और सबसे पहले आपको आने वाले नववर्ष की बहुत बहुत ढेरों शुभकामनाएं इन एडवांस। और 2022 वर्ष समाप्त हो चुका है और हम गद्दियों और गुरुधारण की वजह से व्यस्त थे, क्योंकि गद्दियां दी जा रही थी, जिनके गुरुधारण होने थे, जिनको गद्दियां मिलनी थी मिल चुकी हैं। आगे के गुरुधारण 2023 में होंगे, तो अपने अपने हिसाब से देखिए। कुछ लोग हमारे पास बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि डिमांड ये है कि कोई केसरमल बावरी की सवारी चाहता है, कोई सबल सिंह बावरी की, कोई माता काली की, किसी को माता पाथरी वाली सिर पे खिलानी है, किसी को माता मदानन की, किसी को माता मसानी की, अलग अलग सवारियां सबको चाहिए। देखिए यहाँ पे क्या होता है, अगर आपने कभी भक्ति करी हो, मिनिमम आपको चार पाँच वर्ष होने चाहिए भक्ति करते हुए अगर आप सवारी चाहते हो। और ये तो माँ भगवती की कृपा है, उनकी इच्छा है कि वो अपना अंश आपके भक्ति भाव को देखकर ही प्राप्त करें। कुछ लोग ये कहते हैं कि चालीस दिन की सेवा बताई हमारे गुरु ने, आप भी हमें कोई ऐसी सेवा बताओ कि हमारे ऊपर अंश खेल जाए। भाई ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं होता कि आपके ऊपर सवारी ट्रांसफ़र हो जाए। जब गद्दी धारण होता है वो आपकी ऊर्जा को देख करके, आपकी भक्ति के लेवल को देख करके कि आपको कितने स्तर की आपकी भक्ति है, कितना लेवल आपका है, आपके अंदर कितना सच्चा मन है, कितनी लगन है, कितनी आग है आपके अंदर शक्ति को पाने की और उनकी सेवा करने की। वो लेवल देख करके जब आपको ज्योत के माध्यम से शक्तिपात कराया जाता है, गद्दी धारण की जाती है, तो देखिए जितने बच्चों को दी जाती है तकरीबन तकरीबन अंश तो एक बार आता ही है, चाहे किसी के ऊपर किलकार मार के आए, किसी की गर्दन घूम जाती है, पर यहाँ पे ये बिल्कुल गारंटी नहीं होती कि आप चालीस दिन सेवा करोगे और सवारी आपको आ ही जाएगी। तो जो लोग सवारी लेना चाहते हैं, पहले तो मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ, कमेंट सेक्शन ओपन रहेगा, कमेंट में ज़रूर बताना आप सवारी का करोगे क्या। कुछ लोग तो अपनी सवारियां उतरवाने आते हैं कि हमारी बहन बेटी पे सवारी नहीं चाहिए, इसकी गर्दन घूमती है जी, हमारा जुलूस निकलता है, हमारी बेइज्जती होती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। माता भगवती ने, किसी भी देवी देवता ने अगर आपके ऊपर कृपा करी है, सवारी आ गई है, तो आप इसमें अपनी बेइज्जती मत समझिए, अपमान मत समझो उसका। उन्होंने आपको दूसरों से स्पेशल बनाने के लिए अपना अंश दिया है ताकि आपके अंदर कुछ अलग हो और आप दुनिया से कुछ स्पेशल बनो। ये उनकी कृपा होती है आपके ऊपर। पर कुछ लोग उतरवाने इसको आ जाते हैं, उतार लो जी, शांत कर लो जी, बख्शवा दो जी इसको। ऐसा कुछ भी नहीं होता। अपनी शक्ति, आपने भक्ति करी, आपने पूजा करी, आपने सेवा करी, आप ही को उसका अंश मिला। फिर खेल होता है आपका दरबारों में जाने का, शक्तियों बंधन का, शक्तियों खोलने का। इस खेल में आप उलझ के रह जाते हो, क्योंकि सभी तो गुरु आपको सही ज्ञान नहीं देते, सभी आपको सही रास्ता नहीं देंगे। और ये छोटी सी बात होती है, मैं हमेशा बोलती हूँ, छोटी सी गुंडी होती है, उसको बहुत बड़ा बना के आपके सामने प्रदर्शित किया जाता है, बहुत बड़ी बड़ी बातें आपको बताई जाती हैं। किसी को गुरु मंत्र मिलता है केवल गुरु के लिए, किसी को इष्ट मंत्र ही गुरु मंत्र के रूप में दिया जाता है। तो सबसे पहली बात, सवारी का लालच मत करो। अगर आ गई है तो उसके ऊपर हाथ रख के गुरु धारण करो, कहीं से भी, जहां आपको सही लगता, जहां आपको संतुष्टि मिलती है।
सबसे पहली बात मन की संतुष्टि। मेरे पास दस दस वर्षों से गुरु धारण किए हुए लोग आ रहे हैं, पता नहीं माँ भगवती क्या चाहती है हमसे। देखिए, हम किसी के सामने भी नहीं आते, हम ये भी नहीं कहते हमें बहुत ज़्यादा ज्ञान है, हम ये भी नहीं कहते हमें बहुत सारी सिद्धियाँ प्राप्त हैं, जी नहीं, कुछ भी नहीं। केवल अपने गुरु से जो मिला है हमने उसी को अपने गा, गांठ बांधी है, पल्ले बांधा है, और उसी से हमने अपना भी कल्याण किया और दूसरों का भी कल्याण किया। ये छोटी सी बात होती है। अगर किसी के ऊपर सवारी आ रही है, आप घर घर की गद्दी लो, आपको जगत कल्याण नहीं करना है, कोई बात नहीं, अपने कार्य, परंतु ये नहीं होता कि गुरु धारण कर दे और सवारी ठा ठा करके चले और आपके सारे कार्य बना दे, आपको धन का जो है पोटला आपके घर में डाल दे, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। और आप भक्तों के चक्कर लगा लगा के घूम चुके हो। ये माता की केवल कृपा होती है। दरबारों से सभी के कार्य क्यों नहीं बनते? क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता कोई कैसा मन लेके आता, कोई हमें परखने के लिए आता है, कोई ये देखने के लिए आता है कि वो किस हिसाब से उसके ऊपर सवारी खेलती है। जरूरी नहीं है कि हर किसी का पूछा देने के लिए माता की सवारी खेल कर ही आए। भक्त जितना पुराना होता चला जाता है उसकी सवारी वो अपने साध लेता है, अपनी हाजिरी को रोकना धीरे धीरे वो सीख जाता है। यही साधना होती है। परंतु क्या है कि आजकल साधना के नाम पे मतलब एक लोगों को ये क्या बोलूँ मैं, अब शब्द ही नहीं मिल रहे हैं मुझे बोलने के लिए कि दिखावा, एक मिठाई की तरह सबको ये लग रहा है कि हलवा है, मैं साधना करूं और चालीस दिन में शक्ति पालूं, ऐसा कुछ भी नहीं। कितना घी तेल जला लो, कितनी अखंड जोत लगा लो, अगर आपके भाव सच्चे नहीं है तो भाई चालीस दिन क्या चालीस वर्षों में भी सवारी नहीं आएगी। और अगर भाव सच्चे हैं तो सच्चे भाव से सुबह शाम अगर आप धूप भी माता को अर्पण करते हो तो खेल करके सवारी आपके ऊपर आती ही आती है। यहाँ मामला और खेल सारा भावों का होता है। भक्त अपने भगवान से मन की भावना से जुड़ता है, मंदिरों में भगवान नहीं होता। हम उनका दरबार सजाते हैं इसलिए ताकि एक स्थान, एक कोना उनको अपने घर में दे सके कि हे परमात्मा जब भी आप आओ इस स्थान पर विराजमान हो। इनका कोई चित्र नहीं, इनका कोई रूप स्वरूप नहीं, किसी ने नहीं देखा माँ भगवती का कैसा रूप है, कल्पना मात्र है ये। जो शास्त्रों में पढ़ा गया, लिखा गया, पुराने समय के जो चित्रकार होते थे, कलाकार होते थे, उन्होंने अपने भावों से इन चित्रों को अंकित किया। नए नए जो कलाकार हुए उन्होंने उसको थोड़ा गहनों से सुसज्जित किया कि माता इस प्रकार से अलंकारों से सुसज्जित थी। तो भाई सवारी के लालच में मत पड़ो, ये आपके घर को सिवाय बर्बादी के कुछ नहीं देंगी। चलो एक टाइम आपकी मान ली, आपने साधना मांगी, आपने साधना कर ली, सवारी खेल गई, गुरु ने हाथ रख दिया।
अब आपके कार्य नहीं बन रहे, क्योंकि हाथ रखने के बाद तो खुद ही चलना होता है, मेहनत आपने करनी नहीं है, अल्प परिश्रमी हो आप, मेहनत नहीं करनी। अब शक्ति, मेरी तो शक्ति बांध दी, मेरे को तो शक्ति बंधन हो गया, मेरे गुरु ने पूरा हाथ नहीं दिया, मेरे गुरु ने कुछ सिखाया नहीं, यहाँ पे क्या हो जाता है फिर गुरु बदनाम होने लग जाते हैं। और सभी गुरु देखो सिखाते भी नहीं है। मेरे पास अभी की समय में जितने भी लोग आ रहे हैं सभी गुरुओं से परेशान आ रहे हैं। मुझे ये समझ नहीं आता भाई आप दस साल क्या झक मार रहे थे उनके पास, और अगर उनमें आपको कुछ खास बात दिखी थी तो कमी आप में है, आपके गुरु में नहीं है। उन्होंने तो अपना हाथ भी दिया और ज्ञान भी दिया, आपने उस ज्ञान को नहीं तपाया, कमी आपकी थी। तो जगह जगह भटकने से अच्छा है एक के होके रहो, एक गुरु के होके रहो, एक शक्ति के, तो कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा। तो भाई हमारे पास मैसेज करते हैं जो लोग, मुझे सवारी चाहिए, बिल्कुल नहीं मिलेगी। हम कोई ये धंधा नहीं करते हैं इसका बांटने का, सवारी कोई हलवा नहीं होती, कोई मिठाई नहीं होती, हर किसी को बांट दी जाए। आपके भाव, आपकी प्रेम, आपकी श्रद्धा, ये चीज़ें मायने रखती हैं, तब जा कर के सवारी आती है। और सवारी चाहने वाले प्रेम से, मन से अपने घर के देवता की सबसे पहले अपने पितरों को प्रबल करके कुल देवी की सेवा करो, उसके बाद किसी बड़े इष्ट को बिठाओ, चाहे माँ दुर्गा हो चाहे माँ काली का, तब आपको सवारी आएगी। सबसे प्रथम पितृ की आएगी अगर आप जेंट्स हो, लेडीज को कुल देवी की आती है। आप तो सीधे ही दुर्गा काली की सवारी चाहते हो, भाई ऐसा कोई हमारे यहाँ विधान नहीं है और ना हमें इतनी बड़ी पावर भगवान ने या हमारे गुरु ने दी है कि हम माता को आपके सिर पे खिला दे। हमारी औकात जीरो है भाई, इंसान है, मिट्टी है माँ के चरणों की, तो मिट्टी ही रहने दीजिए। सवारी का लालच आपको डोब देता है, फिर धक्के खाने का सिलसिला शुरू होता है। आप जोत बत्ती कर रहे हो ना, माता की सेवा कर रहे हो, वहीं तक सीमित रहो। और अगर आप चाहते हो मेहनत करना तो दुनिया के ताने सुनने के लिए, परेशान होने के लिए, क्योंकि शक्ति परीक्षा भी लेती है, परीक्षा देने के लिए तैयार हो जाओ और दरबार में आकर के मिलो, व्हाट्सएप पर मैसेज करो, कांटेक्ट करो, आपको सभी प्रकार से गाइड किया जाएगा। तो जी सभी को जय माता की।